Hello students, welcome again B M J N B classes. तो बच्चों आज की क्लास में हम चैप्टर नंबर जो 13 कर रहे थे उसके हमने क्वेश्चन नंबर 5 तक कर लिए थे और आज उसके आगे के जो क्वेश्चन हैं उन्हें कंटिन्यू करने वाले हैं। तो आप सभी बच्चे भाई क्लास में एंड तक बने रहें और वे जो जो जुड़ चुके हैं हमारे साथ में सबसे पहले अपनी अपनी प्रेजेंट लगा दें लाइक का बटन दबा के। सभी बच्चे इतना काम करेंगे, अपनी अपनी प्रेजेंट लगा देंगे लाइक का बटन दबा के, ठीक है। फिर करेंगे हम क्लास के लिए स्टार्ट। जल्दी करो भाई सभी बच्चे इतना काम, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 5 हमारे हो चुके थे और इनमें चैप्टर नंबर 13, ठीक है, सिंप्लीफिकेशन सॉरी Simple Interest ये था। इसके हमने फार्मूले भी आपके लिए लिखाए थे, I think सभी बच्चों ने भाई याद कर लिए होंगे, ठीक है। तो जल्दी से भाई अपने दोस्तों के साथ में शेयर करो, उसके बाद क्लास को स्टार्ट किया जाएगा। और जो जो भाई अभी भी जुड़े हैं जिसको नहीं पता है तो बताना चाहेंगे शाम को 7 बजे आपकी Jawahar Navodaya vidyalaya entrance exam 2023 की क्लासेस चल रही हैं शाम को 7 बजे। तो आपको क्या करना है, शाम को फ्री होकर बैठना है भाई, सिलेक्शन चाहते हो तो शाम को 7 बजे हमारे साथ जुड़ जाइएगा। डेली आपकी प्रॉपर क्लास चल रही है, चाहे मेंटल एबिलिटी वाला सेक्शन हुआ, चाहे लैंग्वेज वाला सेक्शन हुआ, चाहे मैथ्स वाला पार्ट हुआ, कोई सा भी सेक्शन हुआ, हर सेक्शन को आपको एक तरफ से कवर कराया जा रहा है, ठीक है। तो शाम को 7 बजे भाई ज्वाइन करना बिल्कुल नहीं भूलना है। एक बार ज्वाइन करके जरूर देखो, अगर पसंद आती है तो भाई लाइक का बटन और बराबर में सब्सक्राइब है उसे भी आप कर सकते हो, ठीक है। telegram ये है B M J N B classes, भाई यहाँ पर अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो सभी बच्चे सबसे पहले इसको ज्वाइन कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपका टेस्ट होता है, चाहे आपका B M J N B class तरफ से कोई भी मटेरियल मिले वो यहाँ पर आपके लिए pdf के थ्रू यहाँ पर यहीं पर ही शेयर किया जाता है, ठीक है। और यह है आपका Whatsapp Group, ठीक है। इसका भी लिंक क्या है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहाँ पर जाओ, लिंक पर क्लिक करो, आप telegram को और Whatsapp Group दोनों को ज्वाइन कर सकते हो। Whatsapp Group के थ्रू आप कोई भी आपका डाउट है, किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम है चैप्टर से रिलेटेड, आप उसका फोटो क्लिक करके हमें शेयर कर सकते हैं, नेक्स्ट क्लास में उसका सॉल्यूशन दे दिया जाएगा, ठीक है। तो जल्दी से भाई सभी बच्चे एक बार लाइक का बटन दबा देंगे कि आप सभी बच्चे तैयार हैं, थम्स अप करके बता देंगे कमेंट सेक्शन में तैयार हैं, स्टार्ट किया जाए आज क्लास के लिए। जल्दी से भाई करो इतना काम, ठीक है। और भाई कौन-कौन फार्मूले को लर्न करके आया है सबसे पहले भी बता दो। क्वेश्चन नंबर 5 था आपका 2018 में आठ, अठारह मार्च छः प्रतिशत ये वाला आपका क्वेश्चन हो गया था और क्वेश्चन नंबर 6 से हम कंटिन्यू करने वाले हैं, ठीक है। चलो भाई स्टार्ट करते हैं। तो हमारे क्वेश्चन नंबर बेटा 6 से होंगे आज, हैं क्वेश्चन नंबर 6।
बताओ ये क्वेश्चन कौन कौन कर लेगा? ठीक है भाई, फार्मूले अगर याद करके आए होगे, सूत्र को याद किया होगा तो भाई क्वेश्चंस में कुछ नहीं है, ठीक, क्योंकि मैंने आपके लिए लास्ट क्लास जब ली थी, ठीक है, मैथ्स की, तो आपको बताया था कि अगर आपने फार्मूले याद नहीं किए हैं तो भाई आपको समस्या ज़रूर आएगी। ठीक है, तो जो जो स्टूडेंट भी फार्मूले को याद करके आए होंगे तो उनको बहुत मज़ा आने वाला है आज ही क्लास में। देखो तो भाई क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पंद्रह हजार पर तीन वर्ष में साधारण ब्याज पर अर्जित ब्याज इतना है। ठीक है, तो दर बतानी है, तो सबसे पहले हम इसमें देख लेंगे कि क्या क्या पार्ट दे रखा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, देखो मूलधन दे रखा है, मतलब पी, ठीक है, कितना दे रखा है, पंद्रह हजार रुपया दे रखा है। तीन वर्ष, मैंने कहा था जहां पर वर्ष आ जाए इसका मतलब वो क्या है, साल वाला पार्ट है, मतलब टाइम है। तो समय बेटा कितना हो जाएगा, समय हो जाएगा थ्री ईयर, तीन वर्ष। ठीक है, साधारण ब्याज पर अर्जित ब्याज इतना रुपया है। अब देखो ब्याज मतलब इंटरेस्ट कितना है, चौवन सौ, और इसमें दर पूछी गई है, मतलब आर रेट, ये निकालना है। ठीक है, तो भाई इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि यहाँ पर ये वाला जो है पार्ट, ये ब्याज वाला पार्ट कैसे आया, कैसे पहचाने, मूलधन वाला पार्ट ये है कैसे पहचाने, मिश्रधन मिश्रधन वाला पार्ट कौन सा होगा, कैसे पहचाने। ठीक है, तो भाई आपके लिए इस तरह का क्वेश्चन आएगा जिसमें मूलधन दे रखा होगा, ब्याज दे रखा होगा और जिसमें मिश्रधन दे रखा होगा, मतलब अमाउंट वाला पार्ट दे रखा होगा, तो वहां पर आपके लिए बताया जाएगा कैसे पहचान करनी है। ठीक है, अब इसमें क्वेश्चन में साफ साफ लिखा हुआ है साधारण ब्याज पर अर्जित ब्याज, ब्याज मतलब उसने प्राप्त जो ब्याज किया है वो क्या है, चौवन सौ है, तो ब्याज लिख दिया हमने। अब दर हमें निकालनी है, अब दर भाई किस तरह से निकालोगे, ठीक है, तो दर को निकालना बहुत आसान है, अगर आपके लिए बेटा फार्मूला याद है तो कुछ नहीं है। तो हंड्रेड इंटू क्या होता है, ब्याज, अपॉन में क्या होगा, दर मूलधन गुणा समय। ठीक है, अब पुट कर दो, हंड्रेड देखो फार्मूले के हैं और ब्याज कितना दे रखा है, चौवन सौ। ठीक है, चौवन सौ दे रखा है तो यहाँ पर भी चौवन सौ लिख दो, अपॉन मूलधन देखो कितना दे रखा है, पंद्रह हजार, तो जो दे रखा है वह लिख दो। समय कितना दे रखा है, तीन वर्ष। ठीक है, तो ये लिखने की जरूरत भी आपको नहीं पड़ने वाली है। अगर आपको भी डायरेक्ट फार्मूला लर्न है, आपको पता है कौन सा पार्ट दे रखा है क्वेश्चन में, तो पुट कर दो। ठीक है, अभी ये क्या है आपको समझाया गया है तो भाई यहाँ पे लिखा है हमने। ठीक है, तो मुझे तो समझाना ही है इसलिए लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखो कैसे होगा सॉल्व, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, एक जीरो से ये कैंसिल हो गया, तीन से काटोगे तो यहाँ से जाएगा अठारह, एक सौ अस्सी, पाँच तीन पंद्रह, सॉरी तीन से कटेगा, तीन पंजे पंद्रह और तीन छः अठारह, और पाँच से काटोगे तो बारह। तो यहाँ पर देख सकते हो बारह परसेंट, ठीक है। और मैंने आपके लिए बताया है बेटा जो दर होती है वो किसमें आएगी, परसेंट में आएगी। जहां पर नंबर के साथ में प्रतिशत का साइन लगा हो, ठीक है, नंबर के साथ में प्रतिशत का साइन लगा हो, it's means वो किसका पार्ट होगा, वो भाई दर वाला पार्ट होगा, रेट वाला पार्ट होगा। आप आसानी से ऐसे पहचान सकते हो, ठीक है। तो आपका भाई क्वेश्चन नंबर जो सिक्स था उसका आंसर आपका कितना आ रहा है बेटा, थ्री आ रहा है। बताओ किसी का कोई डाउट है, कोई भी प्रॉब्लम है, जल्दी से भाई कमेंट कर दो, ठीक है। सभी बच्चे जल्दी से कमेंट कर देंगे कौन सा आ रहा है, ठीक है। सॉरी कौन सा नहीं आ रहा है, किस किस के समझ में आया और किसके नहीं आया। जल्दी से एक बार थम्स अप करके सभी बच्चे बता देंगे, जिसको समझ में नहीं आया वही नो लिख दे और जिसको समझ में आ गया वो यस लिख दे। दोबारा से रिपीट करता हूँ, इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं था। आपको क्या करना है, क्वेश्चन को देखना है और पढ़ना है, क्वेश्चन में क्या क्या पार्ट दे रखा है। जो पार्ट दे रखा है तुरंत अपनी कॉपी में उसको लिख लो, उसके बाद में देख लो कौन सा पार्ट दे रखा है और आपसे कौन सा पार्ट पूछा गया है। तो मूलधन दे रखा था, समय दे रखा था, ब्याज दे रखा था। अब ये दर पूछी गई थी, कहा गया था कि रेट बताओ, दर बताओ। तो भाई दर का फार्मूला आपकी लर्न है, तो यहाँ पर आप दर का फार्मूला यहाँ लिख देंगे। जो पार्ट दे रखा है उसको पुट कर दो उसकी जगह पर, आपका आंसर निकल कर आ जाएगा, मतलब दर निकल कर आ जाएगी, ठीक है। Now next question, question number seven. Question number seven बताओ। और भाई जो जो अभी भी जुड़ा है क्लास में, सबसे पहले तो भाई लाइक का बटन दबा देगा, अपनी प्रेजेंट लगा देगा, आपके लिए मेहनत की जा रही है तो भाई लाइक का बटन दबाना तो बनता है। तो जल्दी से एक बार सभी बच्चे जिन्होंने नहीं दबाया है लाइक का बटन दबा दो, प्रेजेंट लगा दो जल्दी से, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या है, किसी प्रतिशत ब्याज, देखो कहा गया है किस प्रतिशत ब्याज की दर। अब किस प्रतिशत की बात की गई है, इसका मतलब क्या है, वो हमें प्रतिशत वाला पार्ट क्या है दिया हुआ नहीं है। कहा गया है किस प्रतिशत ब्याज की दर से अठारह सौ रुपए का पांच वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा, इतना हो जाएगा। तो यहां पर सबसे पहले तो ये लिख लो कि दिया हुआ क्या है। देखो यहां पर आपसे रुपया दे रखा है, क्या मूलधन, मूलधन कितना दे रखा है बेटा अठारह सौ, और समय कितना दे रखा है बेटा आपका पांच वर्ष दे रखा है, और दो हजार सॉरी ब्याज कितना हो जाएगा दो सौ हो जाएगा। तो ब्याज दे रखा है कितना दो सौ, ठीक है। अब कहा गया है सबसे पहले तो आपको देखो, आपको ऑप्शन को भी देखना है, ऑप्शन किस तरह से दे रखा है। अब आप, आप ऑप्शन को देखोगे, चेक करोगे तो एक ऑप्शन मतलब ए, ए, ऑप्शन नंबर ए है बीस अपॉन नाइन प्रतिशत, दूसरा है twenty eight upon nine percent, third option है थ्री परसेंट और फोर्थ ऑप्शन है फोर परसेंट। अब इसका मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जितने भी आपके ऑप्शन दे रखे हैं वो किसमें है, परसेंटेज में है, और परसेंटेज में है इसका मतलब क्या है, किसमें पूछा जाएगा, प्रतिशत, प्रतिशत किसमें होता है, दर वाला पार्ट होता है, इसका मतलब दर पूछी गई है। अगर आपको क्वेश्चन को पढ़ने के बाद भी पता नहीं लग रहा है कि कौन सा पार्ट पूछा गया है तो आप क्या करो, ऑप्शन से भी चेक कर सकते हो, ठीक है। तो परसेंट का साइन लगा हुआ है, it's means क्या है, दर वाला पार्ट आपसे पूछा गया है। आप देख सकते हो ऐसा ही वाला जब हम चैप्टर, चैप्टर पढ़ रहे हैं उसमें क्या है, प्रतिशत का साइन किसमें लगता है, दर वाले पार्ट में, तो इसका मतलब आपसे दर पूछ रहा है, ठीक है। और क्वेश्चन में साफ साफ स्टार्टिंग में कहा गया है किस प्रतिशत ब्याज की दर, किस प्रतिशत ब्याज की दर, दर। तो यहाँ पर प्रतिशत की बात आएगी तो बेटा दर पूछी गई है, ठीक है। तो दर का फार्मूला लगा दो, सौ गुणा साधारण ब्याज कितना है दो सौ बटे मूलधन कितना है अठारह सौ, समय कितना है पाँच वर्ष, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, पाँच से काटोगे तो कितना आ जाएगा चालीस आ जाएगा, दो नियम अठारह आ जाएगा और दो बीस आ जाएगा, ठीक है। तो दर बराबर बरा-, बेटा क्या आ जाएगी ट्वेंटी अपॉन नाइन। अभी किसमें आएगी ये बताओ, दर किसमें आती है बेटा, प्रतिशत में आती है। तो आप चेक कर सकते हो ऑप्शन नंबर इसमें क्या है, एक वाला बिल्कुल सही है, मतलब ए ऑप्शन, ठीक है। बताओ आगे बढ़े, एक तो भाई ये साइड से भाग जाता है, बड़ा दिक्कत है, एक मिनट रुको, वेट करो थोड़ा सा, करता हूँ अभी ठीक में से, ठीक है, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे आ जाओ भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से करो, आपके पास में दो मिनट का टाइम है, जल्दी से। Question number eight same question है, बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन है। कौन सा मूलधन दस वर्ष में छह प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज के रूप में एक सौ बीस प्राप्त होगा, बताओ बताओ जल्दी से बताओ अभी कौन सा इसमें आंसर आ रहा है एट में, ठीक है। बिल्कुल वैसे ही करना है जैसे बताया है, कहा गया है कि भाई जो पार्ट दे रखा है सबसे पहले कॉपी में लिख लो उसके लिए, ठीक है। फिर जो पार्ट आपके सामने लग रहा है कि दिया हुआ नहीं है तो वो पार्ट इसका मतलब क्या है, निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो कौन सा मूलधन, ठीक है, कौन सा मूलधन, कौन सा मूलधन मतलब पूछा गया है कौन सा मूलधन। अब दस वर्ष, अब जहां पर वर्ष आ जाए इसका मतलब क्या दे रखा है बेटा, टाइम दे रखा है, मतलब समय दे रखा है।
कितना? दस वर्ष, ठीक है। अब कहा गया सिक्स प्रतिशत, भाई दर वाला पार्ट है, कितना? सिक्स परसेंट की दर से साधारण ब्याज के रूप में 120 प्राप्त करेगा। साधारण ब्याज के रूप में, किसके रूप में? ब्याज के रूप में। तो भाई क्या दे रखा है? ब्याज दे रखा है कितना? 120 रुपया। अब बताओ क्या पूछा गया है बेटा? मूलधन, ठीक है। क्या पूछा गया है? मूलधन पूछा गया है। तो ब्याज का फार्मूला कैसे बनता है? P R T upon hundred, ठीक है, मतलब मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ। तो यहाँ पर आप देखेंगे समय वाला पार्ट भी है, बिल्कुल दे रखा है, दर वाला पार्ट भी दे रखा है, ब्याज वाला पार्ट भी दे रखा है, लेकिन जो मूलधन वाला पार्ट है वो हमें दिया हुआ नहीं है क्वेश्चन में। इसका मतलब क्या है? वो निकालना पड़ेगा। अब निकालोगे कैसे? आपके लिए फार्मूला अगर लर्न है तो बिल्कुल समस्या नहीं आने वाली है। तो मूलधन बराबर क्या होता है? हंड्रेड इंटू साधारण ब्याज कितना है? एक सौ बीस बटे दस गुणा छः, तो कट कर दो यहाँ से, ठीक है, छः दूनी बारह आ जाएगा, यहाँ से क्या आ जाएगा? दो सौ, ठीक है। तो मूलधन बटा क्या आ जाएगा आपका? Two hundred rupees. Option check करिएगा बेटा, ऑप्शन नंबर क्या है? फोर वाला बिल्कुल सही है। Now next question, question number nine. देखो सेम क्वेश्चन है बेटा, सेम बिल्कुल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ये है, क्वेश्चन नंबर नाइन, ये होमवर्क में है सभी बच्चों के लिए, होमवर्क में ये क्वेश्चन है। सभी बच्चे कमेंट करके बताएंगे, कमेंट सभी का आना चाहिए, सभी बच्चे बताएंगे इसका आंसर क्या आने वाला है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन सेम क्वेश्चन है, आ जाओ भाई क्वेश्चन नंबर टेन पे आ जाओ। अब क्वेश्चन नंबर टेन, अब इस क्वेश्चन में क्वेश्चन तो बिल्कुल वैसा ही है, लेकिन थोड़ा सा इसमें क्या है, थोड़ा सा चेंज है। अब भाई वो क्या है, सबसे पहले तो लिख लो क्या क्या दे रखा है। दर कितनी दे रखी है बेटा? फाइव परसेंट दे रखी है। दर से निवेश करने पर सात वर्ष आठ महीने में, अब समय कैसे दे रखा है? वैसे समय नॉर्मली क्या होता है आपका पाँच वर्ष, छः वर्ष, चार वर्ष, इस तरह के भी हमने क्वेश्चन किए हैं, लेकिन इस बार क्या है, दो तरह से दे रखा है टाइम। किस तरह से दे रखा है आप देखोगे तो आप कहोगे सात वर्ष आठ माह, वैसे क्या हो रहा था, छः वर्ष हो रहा था, पाँच वर्ष हो रहा था, तीन वर्ष हो रहा था, दो वर्ष हो रहा था, लेकिन यहाँ पर सात वर्ष आठ माह, सात वर्ष भी हो रहे हैं और आठ माह भी हो रहे हैं, ठीक है। तो इससे भाई डरना नहीं है आप लोगों के लिए, बहुत आसान है। अब देखो कैसे करोगे इसके लिए, कितना है सात वर्ष आठ माह, ठीक है, माह मतलब महीने, ठीक है। तो यहाँ पर कैसे करोगे आप, मैंने बताया था आपकी दर होती है क्या होती है, ईयरली होती है। जब तक क्वेश्चन में कहा ना जाए कि आपकी हाफ ईयरली है, क्वार्टरली है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, वो ईयरली ही मान मानोगे आप उसके लिए। बताया था दर क्या है, साल, ईयरली होती है प्रति वर्ष, ठीक है। आपके क्वेश्चन यही पूछेगा, ईयरली वाले क्वेश्चन आएंगे ना हाफ ईयरली वाला आएगा, आएगा तो उसके लिए क्या करना है आपके लिए भाई, चेंज कर लेना है किसमें, साल में, ठीक है। अब यहाँ पर देख लो क्या है, सात वर्ष दे रखा है, लेकिन ये क्या है, आठ माह है। अब कैसे करें भाई, दो तरह से क्या समय दे रखा है, अब क्या करोगे, तो कुछ नहीं करना है आपके लिए। ये वाला क्या है, आपको टाइम किस में चाहिए, समय किसमें चाहिए भाई, वर्ष में चाहिए, साल में चाहिए। तो ये वाला जो पार्ट है क्या है आपका, साल में पहले से ही दे रखा है। लेकिन ये वाला जो पार्ट दे रखा है साल में, कौन सा, सॉरी समय में आठ माह दे रखा है, इसका क्या करें। आप कहोगे सर अभी बताया था कि दर होती है ईयरली होती है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर महीने हैं, कैसे करें, तो बिल्कुल परेशान ना हो। मैंने एक क्वेश्चन कराया था आपके लिए, अभी मैं बताता हूँ। क्वेश्चन नंबर आपका था शायद सिक्स वाला क्वेश्चन था, हाँ फिफ्थ क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर फाइव पे अगर आप देखोगे तो लिखा हुआ है अठारह माह लिखा हुआ है, ठीक है, महीने में टाइम दे रखा है। तो क्या किया था हमने, हमने कहा था कि आपको साल में चेंज करना पड़ेगा, और साल में चेंज करने के लिए हमने क्या किया था, अपॉन में ट्वेल्व किया था। साल में चेंज करोगे तो बारह से भाग करना पड़ता है। सेम कंडीशन यहाँ पर है। ये वाला पार्ट क्या है बेटा, ये वाला ये वर्ष में दे रखा है और ये किसमें दे रखा है, महीने में दे रखा है। मैं कहूँ आप इन दोनों को ऐड कर दो, इन दोनों को जोड़ दो, क्या जोड़ सकते हो? बिल्कुल नहीं जोड़ सकते। मैंने आपके लिए एक बार नहीं बहुत बार बताया है कि जब तक आपकी यूनिट सेम नहीं होंगी, इकाइयाँ सेम नहीं होंगी, तब तक क्या है आप कभी भी ऐड नहीं कर सकते। सेम कंडीशन यहाँ पर बन रही है, यहाँ पर सात वर्ष दे रखा है, यहाँ पर आठ माह दे रखा है, तो क्या यहाँ पर आप ऐड कर दोगे? बिल्कुल नहीं कर सकते हो। तो हमें भाई क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर जो माह वाला पार्ट है इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, साल में चेंज करना पड़ेगा। तो साल में चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे बेटा, बारह से भाग कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सात वर्ष तो पहले से ही है, इससे हमें कोई छेड़छाड़ी नहीं करनी है इसमें। तो आठ माह में क्या करेंगे हम, बारह से भाग कर देंगे, ठीक है। तो चार दूनी आठ और चार तिया बारह, मतलब अब ये आपका क्या हो गया, दो बटे तीन जो हो गया वो आपका किसका पार्ट हो गया बेटा। जैसे ही हमने बारह से भाग किया तो हमारा ये किसका पार्ट बन गया बेटा, ये हमारा बन गया साल वाला पार्ट, ठीक है। तो महीने वाले पार्ट में आप बारह से भाग करोगे तो आपका वो किसमें चेंज हो जाएगा, साल में हो जाएगा। अब ये देखो दो बटे तीन वर्ष हो गया, ये सात वर्ष है। मैं कहूँ इन दोनों को जोड़ दो, क्या जोड़ सकते हो? यस और नो, जल्दी से कमेंट करके बताओ, जल्दी से सही बच्चे बताएँगे कि इन दोनों को जोड़ सकते हैं या नहीं। आप मुझसे पूछोगे क्या सर जोड़ सकते हैं, तो बिल्कुल जोड़ सकते हैं। क्यों जोड़ सकते हैं? क्योंकि यहाँ पर वर्ष है और यहाँ पर भी वर्ष है, मतलब ये वाला भी साल वाला पार्ट है, ये वाला भी साल वाला पार्ट है। मैंने बताया था जब तक ये चीज़ इसके बराबर नहीं होगी, एक जैसी नहीं होगी, इन दोनों का जो फेस है वो एक जैसा नहीं होगा, शकल एक जैसी नहीं होगी, तब तक क्या है आप उनके लिए ऐड नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या निकल कर आ गया, सात वर्ष और दो बटे तीन वर्ष, ठीक है। सात वर्ष तो पहले से ही है, अब हमने इस आठ महीनों के लिए हमने दो बटे तीन मतलब चेंज कर लिया, चेंज कर लिया। तो यहाँ पर आप इसके लिए ऐसे भी लिख सकते हो, सुनते रहना ध्यान से, देखो सात सही दो बटे तीन, ठीक है, ये सात वर्ष है और दो बटे तीन। अगर आप इसके लिए ऐसे लिख दो तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप कहो कि ये चीज़ और ये चीज़ अलग है, बिल्कुल अलग नहीं है किसी भी कंडीशन में। अगर आप इनका सम करोगे, ये एक फ्रैक्शन हो गई, ये एक फ्रैक्शन हो गई, सभी लास्ट तक बने रहेंगे। यहाँ पर मैं समझा रहा हूँ, उस चीज़ को समझने का प्रयास करो मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखो सात बटे एक प्लस दो बटे तीन, मतलब सात वर्ष अलग था और उसमें आठ महीने और जोड़ दिए, सात वर्ष, ठीक है, और दो बटे तीन वर्ष हमने बना लिया किसका, आठ माह का। तो सात वर्ष ये हो रहे थे और दो बटे तीन वर्ष ये हैं, तो हम कहें टोटल समय कितना हो रहा है, टोटल जो टाइम है वो कितना हो रहा है, तो क्या करना पड़ेगा बेटा, जोड़ना पड़ेगा। तो सात वर्ष यहाँ पर लिख लिया हमने और आठ माह के लिए हमने चेंज कर लिया वर्ष में, कितने, दो बटे तीन कर लिया। अब भाई फ्रैक्शन को कैसे ऐड करते हैं, नीचे वालों को एलसीएम लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से आपका इक्कीस आ जाएगा, यहाँ से आपका आ जाएगा दो, तो आ जाएगा आपका तेईस बटे तीन, ठीक है। मतलब आपका कितना आ रहा है, तेईस बटे तीन। तो तेईस बटे तीन क्या आ गया, ये आ गया बेटा टाइम आ गया, कितना टोटल टाइम आ गया। समझ में आ गई बात, ठीक है, क्लियर हो गया। तो यहाँ पर आपको ये लिखने की जरूरत नहीं थी, मैंने अभी बताया था, चाहे आप सात सही दो बटे तीन ऐसे लिख दो, ठीक है, और इसका मतलब यही होता है इस तरह से। इसको चाहे आप इस फॉर्मेट में लिख दो, चाहे आपको इस फॉर्मेट में लिख दो, दोनों की बात क्या है बेटा, बराबर है। बात समझ में आ रही है। यहाँ पर एक सिंगल नंबर है तब आप ऐसा कर सकते हो, सात सही दो बटे तीन, मैंने यहाँ पर लिख दिया एक सही एक बटे दो, one whole one by two, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ बिल्कुल। ये चीज़ और ये चीज़ क्या है, बराबर है। आप इसको करोगे टू वन जा टू और प्लस वन कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू। आप इसको ऐड करोगे तो टू एलसीएम आ जाएगा, यहाँ से दो और एक कितना आएगा, तीन बटे दो। देखो दोनों की बात बराबर है, ठीक है। तो आपको इस तरह से लिखने की जरूरत नहीं है, अगर आपको चीज़ों पता है, चीज़ें आप चीज़ों के बारे में पता है तो आप इस तरह से करो, ठीक है, डिटेल में करने की जरूरत नहीं है, बस सीखते चलो चीज़ों के लिए। तो यहाँ पर मैं इस तरह से नहीं करने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अब I think आप सभी के समझ में आ गया होगा। चलो बढ़ते हैं आगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो कितना आया टाइम, सात सही दो बटे तीन वर्ष आ गया, ठीक है। ये किसमें आया है, मिक्स फ्रैक्शन में आया है, इसको हम सिंपल फ्रैक्शन में चेंज कर लेंगे। सात तीन इक्कीस और दो कितना हो जाएगा, तेईस, ट्वेंटी थ्री बाई थ्री हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, वर्ष, ठीक है। तो ये आपका टोटल टाइम निकल कर आ गया। अब हमें समय भी मिल गया, हमें दर भी क्वेश्चन में दे रखी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन, एक मिनट वेट करो, किधर गया, हम्म अब देखो क्वेश्चन में आगे, अब देखो कहा गया है महीनों में रुपया सात सौ पिचहत्तर ब्याज मिलेगा। तो भाई ब्याज दे रखा है, अब दे रखा है तो भाई उसको लिख लो, कितना दे रखा है, पाँच सौ पचहत्तर रुपया, five hundred seventy five rupees दे रखा है। अब देखो दर दे रखी है, समय दे रखा है, समय दे रखा है मतलब ब्याज दे रखा है। अब देख लो यहाँ से क्या नहीं दिया हुआ है, क्या दिया हुआ नहीं है, मूलधन, मूलधन नहीं है, मूलधन नहीं है बेटा, तो मूलधन निकाल लो। सबसे पहली बात तो आपको क्वेश्चन में देख लेना है कि क्या क्या नहीं दिया हुआ है। तो मूलधन ब्याज 575 अपॉन दर कितनी दे रखी है, 5%, ठीक है, और समय कितना दे रखा है, तेईस बटे तीन, तो तेईस बटा यहाँ पर रहेगा, अपॉन वाला पार्ट ऊपर चला जाता है, ये मैंने बता रखा है आप लोगों के लिए। तो यहाँ से काटोगे 20 आ जाएगा, ठीक है, तेईस दूनी छियालीस और तेईस पंजे आ जाएगा, तेईस दूनी छियालीस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से बचेगा बेटा आपका 11 और तेईस पंजे कितना होता है, 115 होता है, ठीक, कट गया। अब भाई कर लो, मूलधन बराबर क्या आ जाएगा, जीरो पच्चीस दूनी पचास इंटू थ्री बराबर पंद्रह सौ। ये क्या आ गया बेटा, मूलधन। क्या आ गया बेटा, जल्दी से बताओ, मूलधन आया, ठीक है। तो आप भाई चेक कर लो, अब देखो आ गया, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ों को करोगे तो भाई आपको समस्या नहीं आएगी। देखो जो चीज़ समझाई जा रही है उसको भाई फोकस यहाँ पे बनाकर रखो, समझने का प्रयास करो। हर चीज़ आपका कुछ ना कुछ पर्पज है, उसके पीछे रीज़न है कुछ ना कुछ, तभी आपको समझाया जा रहा है। आप कहो कि यहाँ पर सर बहुत डिटेल में समझा रहे हैं, तो उसके पीछे भी रीज़न है। ऐसा नहीं है कोई भी चीज़ फालतू की समझा रही, कोई भी चीज़ फालतू की नहीं है। आपकी ये चीज़ जो है आगे आने वाले, आगे आने वाले टाइम में काम में आने वाली है, आगे क्वेश्चन में काम में आएंगी। तो इसीलिए यहाँ पर मैंने समझा दिया। दोबारा से इस तरह का क्वेश्चन आए तो आपको समस्या ना आए और मुझे समझाने में भी आसानी रहे, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 बताओ अभी, बहुत आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 11, इसमें भी आपसे क्या पूछा गया है भाई, प्रिंसिपल पूछा गया है, मतलब मूलधन पूछा गया है, जल्दी से भी बता दो। क्वेश्चन नंबर 11, किस मूलधन का, ठीक है, 5 वर्ष समय दे रखा है, 5 वर्ष, ठीक है, दर दे रखा है कितना, 4%, और की दर से ब्याज 60 रुपया होगा, ब्याज कितना होगा, 60 रुपया, ठीक है। अब देखो मूलधन पूछा गया है तो मूलधन निकाल लो बेटा। मूलधन बराबर क्या होता है, 100 गुणा साधारण ब्याज, ब्याज कितना दे रखा है 60 बटे दर कितना दे रखा है 4% इंटू समय कितना दे रखा है 5 वर्ष। तो यहाँ से काटोगे तो 12 आ जाएगा, यहाँ से काटोगे 3 आ जाएगा, तो यहाँ से बेटा क्या आ जाएगा 300 रुपया, क्या आ जाएगा ये मूलधन आ जाएगा। चेक करो जल्दी से चेक करो, ऑप्शन नंबर 20 में बिल्कुल सही हो रहा है। किस किस का आंसर आया कमेंट करके बताओ, जल्दी से बताओ। समझ में आ गया? यहाँ तक क्वेश्चन हमने कर लिए, क्वेश्चन नंबर 6 से करे थे क्वेश्चन नंबर 11 तक। यहाँ तक किसी का डाउट है जल्दी से बता दो सर, जल्दी से बच्चे कमेंट करके बता देंगे। जी सर डाउट है जिस क्वेश्चन में आप उस क्वेश्चन को नीचे लिख सकते हैं। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 11 हो चुके हैं 12 की तरफ, ठीक है। जल्दी से बताओ भाई, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ठीक है, आ जाओ आप सभी बच्चे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर आ जाएं। देखो, कौन सी राशि आठ प्रतिशत वार्षिक ब्याज साधारण ब्याज की दर से चार वर्षों में इतना हो जाएगी। ठीक है, अब इस क्वेश्चन में जल्दी से कमेंट करके बताओ कि इसमें कौन कौन सा पार्ट दे रखा है, ब्याज दे रखा है, मूलधन दे रखा है या मिश्रधन दे रखा है, जो पार्ट दे रखा हो बताओ। यहाँ पर सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड लिखा हुआ है, छियासठ सौ लिखा हुआ है, ये बताओ कि ये कौन सा पार्ट दे रखा है। अब आपको देखो, जो चीज़ मैं बताने जा रहा था, आपसे कहा था जब मैंने स्टार्ट किया था कि कौन सा मूलधन है, कौन सा आपका ब्याज है, कौन सा मिश्रधन है, कैसे पहचानोगे, तो बताओ ये वाला पार्ट कौन सा है। उसके बाद मैं आपके लिए बताने वाला हूँ, सभी बच्चे बताएंगे ये कौन सा पार्ट है, मूलधन वाला पार्ट है या मिश्रधन वाला पार्ट है या ब्याज वाला। जल्दी से सभी बच्चे बताओ। देखो इसमें भी दर दे रखी है कितना, आठ प्रतिशत, समय दे रखा है कितना, चार वर्ष। अब ये समझ में नहीं आ रहा है कि यहाँ पर छियासठ सौ ये क्या दे रखा है, मूलधन है, ब्याज है या मिश्रधन है, कैसे पहचानोगे? क्या छियासठ सौ ये क्या दे रखा है बताओ। तो आपको जब ये चीज़ समझ में नहीं आए कि मिश्रधन कौन सा है, मूलधन कौन सा है, ब्याज कौन सा है, तो मैं आपके लिए बता रहा हूँ किस तरह से पहचानना है आप लोगों के लिए। देखो, मूलधन, ब्याज और मिश्रधन। देखो अगर आपने ये चीज़ ध्यान से नहीं समझी तो भाई क्वेश्चन आपके ऐसे ऐसे आएंगे, आपको घुमा देंगे, समझ नहीं पाओगे इसमें कौन सा पार्ट दे रखा है। तो ध्यान से भाई सभी समझते रहें इसमें क्या कैसे पहचानना है, क्या है। ठीक है, सभी का फोकस कहाँ होना चाहिए, बोर्ड पर होना चाहिए कुछ देर के लिए। ठीक है, देखो सबसे पहले जब मैंने आपके लिए बताया था, जब फर्स्ट क्लास थी हमारी, तो उसमें फार्मूले मैंने लिखवाए थे। ठीक है, मैंने आपके लिए बताया था मिश्रधन कैसे बनता है, मिश्रधन कैसे बनता है, इन दोनों का ऐड करके क्या बनता है, एक मिश्रधन है उसका निर्माण होता है, वो क्या है, बनता है। ठीक है, मतलब मूलधन और ब्याज को अगर हम जोड़ दें तो क्या बन जाएगा, मिश्रधन बन जाएगा। इसका मतलब आप यहाँ से समझ सकते हैं कि मिश्रधन क्या है, इन दोनों का कॉम्बिनेशन है, इन दोनों को ऐड करेंगे तब क्या बनेगा, मिश्रधन। तो मिश्रधन क्या है, सबसे बड़ा पार्ट होगा या नहीं होगा बताओ। मिश्रधन क्या होगा, सबसे बड़ा पार्ट होगा। ठीक है, अब क्वेश्चन में, अब ऑप्शन में आप चेक करो, ऑप्शन में अगर आप देखेंगे तो ऑप्शन में यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, सिक्स थाउजेंड लिखा हुआ है, फाइव थाउजेंड लिखा हुआ है, फोर थाउजेंड लिखा हुआ है, six hundred sorry six thousand two hundred लिखा हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मिश्र धन से ब्याज भी आपका छोटा होगा, मिश्र धन से आपका ब्याज भी छोटा होगा और मूलधन भी छोटा होगा। इन तीनों में सबसे बड़ा कौन सा होता है? मिश्र धन होता है, मतलब अमाउंट होता है, ठीक है। तो सबसे जो बड़ा पार्ट होगा वो कौन सा होगा? मिश्र धन होगा, ठीक है। अब क्वेश्चन में आप देखेंगे क्या पूछा गया है, कौन सी राशि, ठीक है। अब आप ऑप्शन पे जब गए तो ऑप्शन आपके सामने क्या क्या लिखे हुए थे, मैं एक यहाँ पर लिख देता हूँ five thousand, four thousand, six two hundred, ये चार ऑप्शन दे रखे हैं। अब मैं कहूँ ये चार ऑप्शन जो क्वेश्चन में दे रखा है छियासठ सौ, ठीक है, छियासठ सौ बड़ा है या इन चारों ऑप्शन में ऐसा कौन सा नंबर, ऐसा कौन सा नंबर है जो इससे बड़ा, ये ऐसे बता दो, ठीक है। बासठ सौ क्या इससे बड़ा है तो आप कहोगे सर बिल्कुल बड़ा नहीं है। मैं पूछूं चार हज़ार इससे बड़ा है तो आप कहोगे बिल्कुल नहीं है। मैं कहूँ पाँच हज़ार इससे बड़ा है, बिल्कुल नहीं है। ये इससे बड़ा है, बिल्कुल नहीं है। तो मैंने अभी बताया था मिश्र धन वाला पार्ट चाहे ब्याज हुआ चाहे मूलधन हुआ उससे क्या होगा, ऑलवेज आपका बड़ा ही रहने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सभी पार्ट क्या हैं, छोटे हैं। तो कहने का मतलब यहाँ से एक बात क्लियर ये हो रही होगी आपके लिए कि यहाँ पर छियासठ सौ से सभी छोटे हैं, तो ब्याज भी छोटा होता है और मूलधन भी छोटा होता है। इसका मतलब क्या है, सबसे बड़ा है ये, तो कौन सा पार्ट होगा, मिश्रधन वाला पार्ट होगा, ठीक है। बात क्लियर हो गई। जल्दी से बताओ यहाँ तक क्लियर है, किसी का कोई डाउट है? मिश्रधन वाला पार्ट पहचान लोगे कौन सा है, मिश्रधन वाला पार्ट क्या होगा, ब्याज से और मूलधन से क्या होगा, बड़ा होगा। हालांकि मिश्रधन भी आपको रुपए में होगा, ब्याज भी आपको रुपए में होगा और मूलधन भी आपका रुपए में होगा, ठीक है। तो आपको पहचान कैसे करनी है कि सबसे जो बड़ा पार्ट होगा वो क्या होगा, आपका मिश्रधन वाला पार्ट होगा, ठीक है। अब देखो, अब कंफ्यूजन यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा होता है, जहाँ पर मूलधन दे रखा हो, ब्याज दे रखा हो। अब मूलधन ब्याज में कैसे पहचाने कि मिश्रधन दे रखा हो इसमें कैसे पहचाने। तो देखो मूलधन और यहाँ पर मिश्रधन ये दोनों पार्ट ऐसे होते हैं लगभग आसपास में ही होते हैं, आसपास में होंगे। अगर ये छियासठ सौ है तो यहाँ पर आपका पाँच हज़ार होगा, इस तरह से चार हज़ार हो सकता है, ठीक है। और ब्याज वाला जो पार्ट होगा, ब्याज वाला पार्ट होगा तो मूलधन और मिश्रधन इन दोनों के डिफरेंस क्या होगा, बहुत छोटा होगा। या ऐसा समझ सकते हो मूलधन और मिश्रधन के बीच का जो डिफरेंस है वो इतना नहीं होगा जितना क्या होगा ब्याज का होगा। ब्याज का जो डिफरेंस होगा बहुत ज़्यादा होगा मिश्रधन से और मूलधन से, ठीक है। बात क्लियर हो गई। तो ब्याज क्या होता है, सबसे छोटा होता है, मिश्रधन क्या होता है, सबसे बड़ा होता है, ठीक है। उससे छोटा क्या होता है, मूलधन होता है, और सबसे छोटा क्या होता है, ब्याज होता है, ठीक है। बताओ, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मिश्रधन ये दे रखा है और ये क्या है, आसपास वाले नंबर है नहीं है, बताओ ये। तो यहाँ पर इसका मतलब क्या है, मूलधन पूछा गया है आपसे, ठीक है। चलो, अगर कोई भी डाउट है, कोई समस्या है अब भी आपकी, तो भाई आप बताओ कमेंट सेक्शन में, नेक्स्ट क्लास में उसको सॉल्यूशन जो है दे दिया जाएगा, बता दिया जाएगा दोबारा से, ठीक है। चलो, तो देखो यहाँ पर छियासठ सौ क्या है, मिश्र धन है, ठीक है, अब ऑप्शन आपने चेक किए तो ऑप्शन क्या इससे छोटे हो रहे थे, इससे छोटे हो रहे थे, तो सबसे बड़ा क्या होगा? मिश्रधन, उससे बड़ा क्या होगा? मूलधन, उससे बड़ा क्या होगा? ब्याज होगा आपका। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे बड़ा ये है और उससे छोटे आपके ऑप्शन हो रहे हैं, इसका मतलब क्या है? मूलधन आपसे पूछा गया है। ठीक है, अब भाई मूलधन कैसे निकालोगे अब बताओ। तो एक फार्मूला आपसे ब्याज वाला लगाओ तब बनेगा यहाँ से। ठीक है, मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ, अब बन जाएगा। देखो उस फार्मूले से आपका नहीं लगने वाला था। अब देखो ब्याज, ठीक है, ब्याज हमें दिया हुआ नहीं है, फार्मूला देखो वो भी सही था, लेकिन क्या है हमने उसके लिए एक सिंपल जो फार्मूला है, सबसे पहला फार्मूला उसके लिए उसमें बना लिया, अब आसानी हुई करने में। ठीक है, तो ब्याज हमें दिया हुआ नहीं है, तो ब्याज बराबर क्या होता है? मिश्रधन माइनस मूलधन होता है। ठीक है, मूलधन होता है, होता है। ठीक है, बराबर मूलधन हमसे पूछा गया है, दर कितनी दे रखी है बेटा? आठ परसेंट, समय कितना दे रखा है बेटा? चार वर्ष। ठीक है, ये लिखने की जरूरत नहीं है, वर्ष अपॉन हंड्रेड। ठीक है, तो यहाँ पर मिश्रधन क्या है हमें दे रखा है कितना? छियासठ सौ दे रखा है, माइनस मूलधन हमसे पूछा गया है, तो भाई यहाँ पर जो पूछा गया उसको लिख लो, बराबर मूलधन, इसके भाई यहाँ से कट कर लो, कितना आ जाएगा? पच्चीस। ठीक है, तो यहाँ से आठ अपॉन क्या आ जाएगा? पच्चीस, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, तो यहाँ से पच्चीस की मल्टीप्लाई करोगे इस पूरे से तो कितना आ जाएगा? देखो दो जीरो आ जाएंगे, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, और यहाँ से आ जाएगा एक सौ पैंसठ माइनस ट्वेंटी फाइव मूलधन बराबर मूलधन इंटू एट। ठीक है, अब देख लो तो यहाँ से क्या आ जाएगा? एट मूलधन, यहाँ से आपका आ जाएगा माइनस के ट्वेंटी फाइव मूलधन, और यहाँ से ये आ जाएगा। ठीक है, अब मूलधन हमें निकालना है, तो मूलधन वाला पार्ट एक ये है और एक ये है, तो एक तरफ करने पड़ेंगे हमारे लिए, तो यहाँ से क्या आ जाएगा? आठ पाँच तेरह, तैंतीस मूलधन। ठीक है, ये जाएगा इधर, तो बेटा ये आठ ये है मूलधन और ट्वेंटी फाइव ये है, माइनस में जाके उधर किसमें हो जाएगा? प्लस में हो जाएगा, तो प्लस के ट्वेंटी फाइव और प्लस के एट मूलधन कितना हो जाएगा? थर्टी थ्री मूलधन हो जाएगा। यहाँ से कट करोगे तो फाइव जा, बिल्कुल सही है, तो मूलधन बराबर क्या आ जाएगा? एक दो तीन, पाँच हज़ार। ठीक है, चेक करो भाई, ऑप्शन चेक करो, ऑप्शन नंबर इसमें क्या है? सेकंड वाला। ठीक है, बिल्कुल सही है, बताओ जल्दी से भी बता दो, क्लियर हो गया। ठीक है, तो वो वाला जो फार्मूला हमने लगाया था मूलधन वाला, उससे भी आ जाएगा, लेकिन क्या है इससे थोड़ा सा आसान रहेगा। इस तरह से क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, जो वैल्यू दे रखी उसको पुट कर देंगे, तो ब्याज बराबर क्या है? मिश्रण माइनस मूलधन। ठीक है, तो उस जगह पे लगाते आ तब भी जाता है, लेकिन क्या है थोड़ा सा कहीं ना कहीं जो कैलकुलेशन है वो थोड़ी सी क्या है कॉम्प्लिकेट हो जाती है। ठीक है, तो इस तरह से आप कर सकते हैं, बहुत आसान है क्वेश्चन में। जहां पर भी मिश्रधन दे रखा हो तो वहां पर आपको निकालना है ब्याज, कैसे निकालोगे? मिश्रण माइनस मूलधन, ये फार्मूला लगाना है, तो मिश्रण दे रखा है, यहाँ से मूलधन इस तरह से निकाल सकते हो। तो दिमाग लगाना है, करोगे क्वेश्चन के लिए तो सारी चीज़ें क्या है आसान है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर हमारे ट्वेल्थ तक हो गए हैं और बाकी हम क्वेश्चन करेंगे आगे कंटिन्यू, ठीक है। भाई गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है तो छोटी क्लास आपकी रहेगी आज, तो बाकी हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्लास में कंटिन्यू। हमारे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व तक हो गए हैं, तो I hope सभी बच्चे इस क्लास को जो हमने क्वेश्चन कराए हैं सभी के लिए कर लेंगे। कोई भी डाउट है, कोई भी समस्या है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करो और बता सकते हो हमारे लिए सर ये डाउट हो रहा है। नेक्स्ट क्लास में जैसा कि आप जानते हैं आपको बता दिया जाता है, ठीक है। तो I hope class पसंद आई हो तो दिल से एक बार सभी बच्चे लाइक कर देंगे। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर का बटन दिख रहा है, जल्दी से दबा दो, ब्लैक कलर का हो जाएगा। और उसके बाद में जो बेल आइकन दिख रहा है, बराबर में घंटी दिख रही है, उस पर क्लिक करो, ऑल पर प्रेस कर लो, जिससे शाम को सात बजे आपके पास में हमारी क्लास का नोटिफिकेशन पहुँच जाना चाहिए। क्योंकि यहाँ पर Jawahar Navodaya vidyalaya entrance exam 2023 की लगातार एक तरफ से लगभग तीन महीने से तैयारी कराई जा रही है, ठीक है। तो चलिए बच्चों आज की क्लास में इतना ही करते हैं, बाकी कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए बेटा bye bye and take care.